स्वागत है आपका आपकी फेवरी चैनल बोधी टी में दोस्तों आज हम कच्छा बारा का इस्टेटिशिक का चैप्टर नंबर टू समरेकी सहसंबन जिसे इंगलिस में कहा जाता है लिनियर को रिलेशन वो शीखने वाले है तो सब चीज एक एक चीज में आपको काफी गहरा आई में डीपली जाके समझाऊंगा और इस वीडियो को देखने के बाद आपके दिमाग में कोई भी संसे डाउट नहीं रहेगा तो करना क्या है आपको सारे पार्ट्स देखने होगे अगर आपको पूरे माच्छ लाने हो तो सारे पार्ट्स देखने होंगे चैनल को सब् अर्थात क्या तो दो चरो की कीमत में प्रत्यक्ष अथ्वा परोक्ष कारणों से एक साथ कमी अथ्वा वृद्धी हो तो उनके 20 सा संबंध है ऐसा कहा जाएगा यह व्याक्षाई भी आपको याद रखने हैं अब यह मैं आपको समझाओ चर मतलब क्या चर को अंगलिस में कह इसमें चार जो है यह अचर है इसे constant भी कहते हैं और यह है आपका चर यत्वा चल जो भी कहते हैं इसे कहते हैं वैरी एबल यह याद रखेगा मैं जनली देखता हूं कि श्टूरेंट्स में जो सब्दों को लिखर के काफी problems रहती है तो सब्द आपको याद देने चाहे प प्रक्त्यक्षर ऐसी चीज जो आपको दिखाई दे और परोक्ष याने जो आपको दिखाई नहीं दे फिर भी उसका प्रभाव बना रहता है वो है परोक्ष तो जैसे आपको उद्हार बताओं इसका क्या मतलब हुआ जैसे कि खर्च और बचत आप जितना ज़्यादा खर्च करोगे बचत उतनी कम होगी और जितना कम खर्च करोगे बचत उतनी जाबा होगी तो इन दोलों के बीच में सहसंबंदय ऐसा कहा जाएगा जैसे कि बारिस और रेम कोट की विक्री तो जैसे जैसे बारिस बढ़ेगी रेम कोट खरीदने वालों की संख्या बढ़ती जाएगी और बारिस घटेगी तो रेम कोट खरीदने वालों की संख्या घटेगी यह हुआ इन दोलों के बीच में सहसंबंद बराबर हर चीज के बीच में सहसंबंद ऐसा जरूरी नहीं ह पूछेंगे इन में से किसके बीच में सहसंबंद नहीं है बताएं जैसे कि पैट्रोल का भाव और साधी की संख्या तो भाई पैट्रोल की कीमत घटे बड़े उससे साधी पर कोई फरक परता नहीं है जैसे कि पैट्रोल के कीमत और व्यक्ति की उमर इनके बीच में कोई संब अगर इनके संबंद को अपने इन दो समीकरोण से दिखा सकें याद रहे हैं Y is equal to A plus BX अथवा X is equal to C plus DY ये दोनों समीकरोण के रूप में उसको अपने गणिती सुरूप में दर्सा सके तो उनके बीच में समरेखी सरसंबंद ऐसा कहा जाएगा यानि उसको आप गणित की लेंगएज में दर्सा सकते हो तो ही वो समरेखी संबंद है और सरसंबंद गुडांक तो यादरचिक चर X और Y के भी सर्ण रेखी संबंद के पैडाम को यानि इनके X और Y अपने लिया तो उनके भी यह जो समीकरण है इसकी जो value आती है वो हुआ उसका सरसंबंद गुडांक अगरेज में कहेंगे correlation coefficient और याद रखना इसको R से दर्साते हैं और इसकी value इस तरह से होती है R is equal to greater than equal to minus 1 and less than equal to plus 1 जो सरसंबंद गुडांक होता है इसे R से दर्साते हैं ये भी याद रखिएगा और इसकी value greater than equal to minus 1 and less than equal to plus 1 होती है अगर R बराबर minus 1 है तो संपूर रिण सरसंबंद गुडांक कहा जाएगा और R बराबर plus 1 है तो संपूर धन सरसंबंद गुडांक कहा जाएगा अब देखे ये जो सरसंबंद ग्याद करने की तीन पद्दतिया ये याद रखिए बोड में काफी बार पूछा चुका है आपको याद रखना है पहली है काल पियर्सन की गुड़न प्रगात की रीत दूसरी है प्रकीड आलेक की रीत स्केटर डायग्राम कहते है इस मैथड को तो ये सबसे आसान मैथड है प्रकीड आलेक की जो रीती है ये सबसे आसान दोसरों मैं जब आपको ये सब चीजे समझा रहा हूँ इसमें बहुत से उप्रस्टों को उत्तर आपको मिलते जाएगे तो आपको ये जो theory है इसको लिख भी ले दा है मैं generally notice किया है मैंने कि students से theory से नफरत करते है सवाल बड़े आसानी से प्रेंसे कर लेते हैं लेकिए theory की बात आती है तो उससे नफरत करते है वो बोल देते है I hate you नहीं चलेगा भई आपको theory से भी मुहबत करनी पड़ेगी अगर 100% माक्स आई है तो उके प्रकीर मैंन की क्रमांग सहसंबंदां की रीती ये तीन मैंन आप लोग याद रखेगा काल पिरसन की गुणन प्रगात की रीत प्रकीर आलेक की रीत और स्पियर मैंन की क्रमांग सहसंबंदां की रीती ये तीन मैंने जिसके द्वारा हम सहसंबंदां को याद कर सकते हैं एक एक करके हम इन सब चीजों को दिखने वाले हैं दोस्तों अब हम देख रहे हैं सहसंबंद के प्रकार दो मुख्य प्रकार है धन सहसंबन्द और रिंट सहसंबन्द कई बार एक्जाम में ये ग्राफ बनाने को भी कहते हूं तो ये धन सहसंबन्द याने क्या तो जब ये जो ग्राफ है, हमारा जो skater diagram है, प्रकीड आकृती है इसके सारे बिंदू एक ही रेखा पर हो, दिख रहा होगा आपको सारे बिंदू एक ही रेखा पर हो और ये नीचे से उपर की ओर जाते हो, यानि दाये से माये की ओर उपर की दिशा में जाते हो तो इसे कहते हैं धर सरसंबन्द, उसका ग्राफ इस तरह से बनता है रिंड सरसंबंद यानि यदि जो प्रकीन आक्रिती है अत्वा डाइग्राम है आलेखे उसके सारे बिंदू एक ही रेखा पर उपर से नीचे की ओर आते हो तिसे कहते हैं रिंड सरसंबंद यानि एक भी बिंदू आपका इदर उदर नहीं होना चीए देखो आर बराबर प्लस वन होवे तो धन सरसंबंद होता है आर बराबर माइनस वन होवे तो रिंड सरसंबंद होता है सरसंबंद का अभाव यानि देखे ग्राफ को देखे यह जो ग्राफ है बोड में पूछा आ चुका है कि सरसंबंद के अभाव को दरसाने वाला प्रकीन सहसंबंद का अभाव यानि इनके बीच में किसी भी प्रकार का सहसंबंद नहीं है किलियर अब ये चीज याद रखिए ये आपको सवालों में बहुती जरूरत पड़ती है और इसको थियरी के रूप में एक्जाम में पूछा भी जाता है सहसंबंद गुडांग की विशेषता है तो सहसंबंद गुडांग का मुल्य माइनस एक और प्लस एक के अंतराल के बीच में होता है मैं अल्यडी आपको बता चुका हूँ ये देखिए जो r है उसकी value greater than equal to minus 1 and less than equal to plus 1 होती है याने अपने सवाल हल करने बैठे हो अगर आपका r की value आए one point something, two point something तो समद लेना आपने कहीं गलती की है याने r की value greater than equal to minus 1 और less than equal to plus 1 होती है और ये मत बताई चुका हूँ r बराबर plus 1 हो तो समपूर धन समद समद r बराबर minus 1 हो तो समपूर रिड समद x और y के बीच का समद गुणां याने r x y y और x के बीच का समदां r y x समान होते है तो देखे, x का y पर से समदां ग्याद की दी है या y का x पर से value दोनों की एक समान आती है ये important चीज है उद्गम बिंदू और प्रमार्मा परिवर्तन का सर समद पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता बहुत important है आपको x और y की value दी जाएगी तो x और y के जो अउलोकन है उसमें आप कोई भी चीज plus कीजिए या minus कीजिए गुणा कीजिए या भाग कीजिए तो भी r की value पर कोई फरत नहीं पड़ता इस line का ये मतलब है उद्गम बिंदू और प्रमार्मा परिवर्तन यानि की x और y की जो value होती है आपकी उसके x और y दोनों के अउलोकनों में आप कोई भी चीज प्लस कीजिए कोई भी चीज माइनस कीजिए गुणा कीजिए अत्वा भाग कीजिए उसकी कीमत पर कोई फरत नहीं पड़ता ये है ये वाली line सरसंबंद गुणा की काई से मुक्त है यानि जो सरसंबंदा का आपका आता है उसको आप मीटर सेंटी मीटर, रुपया, पैसा कैसी कोई भी काई में उसको नहीं दर्सा आजाता है अब ये चीज याद लखिए बोड में अक्सर ये सवाल आता है जैसे r minus xy यहापे आपका x minus है तो यह क्या हो जाएगा minus r x y यहापे आपका y minus है तो minus r हो जाएगा, अगर दोनो minus हुए यहाँ पर, तो जो आपका r है वो क्या हैगा, प्रोजिटिव आएगा क्योंकि minus minus plus तो यह सारी चीजे आपको दिमाग में लिखने नहीं है खोपड़े के साथ साथ चोपड़े में दोनों जगा पर आपको लिख ले नहीं है ओके दोस्तों अब हम सूत्र देख रहे हैं यह है original सूत्र, इसपे से सारे सूत्र बने हुए क्या सूत्र है co-variation of xy upon sx into sy co-variation याने इसको बोलते हैं सह विच्णड co-variation याने सह विच्णड बरबर इसका और sx बराबर होता है x का प्रमाफ विच्णड sy याने y का प्रमाफ विच्णड यह sx का फॉर्मिला है इसी दरह s y का भी हो जाएगा ओके यह जैसे जैसे सवाल आते जाएगे मैं आपको explain करते जाऊगा कोई बात नहीं अब यहाँ यह तीन सूत्र यह तीनों है काल पियर्सन की गुणन प्रगात की रीथ पहला सूत्र यान दे रखिए यह सूत्र का बाता है जब आपका x बार और y बार पूरां को पूरां की आने 10 मलों में ना है आपको जो अवलो कर देंगे उस पे से आप x बार और y बार की इनकी वेल्यू पचीछ से जादा हो और उसके बाद अपने ने x बार और y बार निकाला यह पूरा अंकना हो, पूरा अंकना हो, यानि point में आए, decimal में आए, तो हम इस सूत्र का उपयोग करते हैं, तो अब देखिए, अब तीन सूत्र हैं, अब आपका पूरा confusion में दूर कर देता हूँ, तो सबसे पहले आप यह X और Y की value देखिए, अगर उसके अलोकन 25 से कम हो, त यह सूत्र सबसे अच्छा है, अगर 25 से अलोकन कम हो, यह कोई नियम नहीं है, यह सिच्छक हो रहे हैं, विद्यार्थियों की सूधिया के लिए, यह मैथन बनाया है, समध्दीजी, 25 से छोटा हो तो यह सबसे आसान है, 25 से बड़े अलोकन हो है X और Y के, तो यह दोनों 25 से बड़े हो, उसके बाद अपने X बार Y बार की वेल्यू लगाएंगे, अगर X बार Y बार आपका डैसिमल में आता है, तो यह सूत्र डैसिमल में नहीं आता है, पूरांक आता है, तो यह वाला सूत्र लेगा, और यह है हमारे Charles Spearman का सूत्र, क्रमांक सहसंबंदां का सूत्र और यह सूत्र डैसिमल में आता है, तो सबसे पहले आपको यह सूत्र सारे लिख लेने चाहिए, सूत्र देखें दोस्तों, गणित, स्टेटिस्टिक्स, इसकी सारी दुलिया सूत्रों बहाता रहे थे, अगर आपको सूत्र नहीं आ रहे हैं, तो आप कुछ भी नहीं कर सकत इसे आपको सूत्र, मैं आपको सला दूगा कि चार-पाइद बाल लिख लिजिए, उसके बाद हम इसके सवाल करेंगे, तो आपको एक इंच मी कभी भी तकलीप नहीं पड़ेगी, मगर सूत्र आपको तयार होने चाहिए, दोस्तों आपको बारी है सवालों की, एक्सरसाइ वैल्यूस 25 से काफी जादा है, इसे दूसरे नंबर का सूत्र नहीं लगेगा, सूत्र लगेगा या तो पहले नंबर का, या फिर तीसरे नंबर का, जो हमने दिखाये थे काल पियर्सन के, तो सबसे पहले आप इसका टोटल किजिए, सिगमा एक्स और सिगमा वाय, तो सिग एक्स बार और यबार, एक्स बार इस इकल टू, सिगमा एक्स अपोन एंड, सिगमा एक्स है आपका 116 लाइन, अपोन 7 तो या आएगा 167, या आएगा 167, या आएगा 168, ऑके, तो यहाँ पर हमने देखा कि आपका जो x बार है y बार है ये पूरां के में आ रहा है decimal में नहीं आ रहा है तो ऐसे में आपके लिए जो पहले नंबर वाला सूत्र है वो ज्यादा आसान पड़ेगा लिखें यहाँ पर यह आएगा x-x बार यह आएगा y-y बार तो आपका x बार है आपका 167 और यह आपका 168 तो इन सभी में से अपने 167 घटाएंगे 170 में से 167 3 169 में से 172 यह आएगा आपका 1 यह 0 यह जाएगा आपका माइनस 1 यह माइनस 2 और यह माइनस 3 दोस्तों यह मैं आपको बताओं कि प्लस वाले अलग रखिए माइनस वाले अलग रखिए तो इससे क्या होता है कि आपको जोड गटाओं में सुविदा रहती है प्लस वाली वेल्यों अलग रखिए, माइनस वाली अलग रखिए तो आपको जोड़ गटाओं में काफी सुगदा रही दी और सिग्मा एक्स माइनस एक्स बार ये आपका जीरो आना ही चाहिए बरबर ये अगर आपका जीरो नहीं आये तो आपने समद लिए काई भूल कर दिए कि 3,2,5,1,6,3,2,5,1,6,0 ये जीरो आना ही चाहिए यही पर आप चेक कर लेगा 5 मार्क्स का सवाल आता है 5 मार्क्स का इसलिए एक भी भूल की गुझाईस नहीं रखेंगे या इन सब में से 168 गटाओंगा ये भी जीरो आएगा 3,2,5,1,6,4,2,6 खिलिए अब यहाँ पर इन दो लों का गुणा X माइनस X बार इंटू Y माइनस Y बार इन दो लों का गुणा करके या लिखेंगे यहाँ आएगा X माइनस X बार का होल स्क्वार यहाँ आएगा Y माइनस Y बार का देखे यहाँ पर भी ध्यान लखने दोस्तों प्लस माइनस में एक भी भूल नहीं होनी चीए 3,4,12 2,0,0 2,1,2 0,0,0,0,3,1,3 2,1,2 माइनस माइनस का गुणा प्लस एक भी भूल की कुणजा इसमें होनी चीए 3,2,6 तो सिगमा X माइनस X बार 23,2,25 ओके यहाँ इनका स्क्वेर करके रिखेंगे 3 का वर्ग 9,2 का वर्ग 4,1 का वर्ग 1 0,1 का वर्ग 1,2 का वर्ग 4,3 का वर्ग 9 इसी तरह यहाँ 4 का वर्ग 16 0,2 का वर्ग 4 0,3 का वर्ग 9 माइनस वाली संख्या का वर्ग भी प्लस होता माइनस 3 का हॉल स्क्वेर याने माइनस 3 इंटू माइनस 3 तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ये याद रखेगा 2 का वर्ग 4 6 का वर्ग 36 टोटल कर दीजिए 9,10,4,14 9,10,4,14,14,14,28 36,4,49,49 ओके और ये 20 69 याद अख्या लागया होगा दोस्तों आप लोगो अब हम लगाएंगे हमारा सूत्र r is equal to sigma x minus x bar into y minus y bar under root sigma x minus x bar का whole square into sigma y minus y bar का whole square चलिए इसकी value कितनी है 25 sigma x minus x bar का whole square 28 ये है आपका 69 बर्बर इतना ख्याला लागया है मैंने values लग दी अब ये 25 एक method ये है कि दोनों का अलग अलग आप वर्गमून लिका लिए या फिर दोनों का गुड़ा करिए फिर वर्गमून लिका लिए जो आपको योगी लगे जो method आपको योगी लगे घापकत कैडमून लिका का लूटक लिए लिए बस लूबर यापको यापकर लिका का बसल यापका जोपक्ाट कि लिएता इन पार आपको पर वरता जोपने लिए गैने उर न्हाने यहाँ पर दो का वर्ग आएगा sorry यह गलती हो गई है यह होजाएगा आपका 34 यह है 34 sorry तो अब इनका वर्गमूल हम लोग निकाल लेंगे इन दो लगा गुड़ा करने पर आएगा 952 952 का वर्गमूल निकालेंगे वो आएगा 30.85 इससे भाग देंगे तो आएगा 0.81 ओके फिर से देख लिए सबसे पहले आपको सवाल देखके आपको आइडिया आना चीए कि इसमें कौर सा सूत्र लेगे गा सारी वेल्यू स्मौर देन 25 है 25 से बड़ी है या तो पहले नंबर का सूत्र सूब रहेगा या पर दीसरे गा तो देखें X और Y तो हमने सिग्मा X और सिग्मा Y निकाला सबसे पहले अब निकालेंगे X बार और Y बार X बार आएगा 167 पूडांक है Y बार आएगा 168 पूडांक है तो अगर x bar y bar product होए तो पहले नंबर का जो सूत्रे वो सबसे सुविदा जनक रहता है यानि यह वाला सूत्र अब देखें इन सभी में से 167 गटा रहा है 170 में से 167 3 169 में से 167 2 167 में से 167 0 166 में से 167 माइनस 1 तो यहाँ पर एक चीज खास यहां देखें 0 वाले अलग रखें स्वरी प्लस वाले अलग रखें माइनस वाले अलग रखें तो जोड़ गटाओं में कापी सुविदा रहती और इन सब का टोटल यहाँ 0 आना ही चाहिए अब देखें इन सम में से 168 गटाएंगे 172 में से 168 4 168 में से 168 0 170 में से 162 168 में से 168 0 यह भी 0 इन दो लोगा गुड़ा करके लिखेंगे 3 चौक 12, 2 गुणे 0, 0, 2 एकम 2, 0, 0, 3 एकम 3, माइनस माइनस प्लस, 2 एकम 2, 3 दो नीच है इन सब का वर्ग करके आने लिखेंगे 3 का वर्ग 9, 2 का वर्ग 4, 1, 0, 1 का वर 1, 2 का 4, 3 का 9 इसी तरह इनका वर्ग यहां करेंगे 4 का वर्ग 16, 0, 2 का वर्ग 4, 0, 3 का वर्ग 9, 1 1 का वर्ग 1, और 2 का वर्ग 4 सबका total हमने कर लिया और यह हमारा सूपर है value रखी, इसके place पर आएगा आपका 25 sigma x minus x bar का hall square 28, यह 34 अब क्या करेंगे इन दोनों का गुड़ा करेंगे 952, 952 का वर्ग मूल यह अंडरूट में है यह 30.8 इससे भाग देंगे तो आएगा 0.1 इसके बाद भी अगर आपको कोई problem हो तो दोस्तों लोग आप comment box में लिखिएगा अपने दोस्तों को इसके बारे में अवस्य बताईएगा अब देखते हम अगला सवाल बंद कर दोस्तों अब देखें दोस्तों सेकंड नमबर का सम देख रहे हम exercise 2.2 का तो सबसे पहले हम sigma x निकालेंगे sigma x, sigma y सबका total 2, 4, 6, 4, 10 यह हो जाएगा 180 और यह है आपका 132 तो now x bar is equal to sigma x upon n, 180 बटे में 6, कितना आया 30 6 का सबसे देखें, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और उकनों की संग्या है 6 तो now y bar is equal to sigma y upon n, 132 बटे 6, 6 दूनी 12, 6 दूनी 12, यह आया 22 तो हमारा यहाँ पर x bar हो y bar है, यह पूरां की में आ रहा है तो जब x bar y bar आपका पूरां की में आए तो जो पहले नंबर का सूतर है जो हमने इससे पहले देखा था, वही आपका लगेगा यहाँ आएगा x minus x bar, जहाँ x bar है आपका 30 y minus y bar, जहाँ y bar है आपका 22 24 में से 30 गड़ा है, minus 6, minus 4, plus 2, plus 3, plus 5, 0 और यह चेक कर लेने का उन्दश स्पोर्ट, यह 0 आना चाहिए 5, 3, 8, 2, 10, 6, 4, 10 27 में से 22, 5, 24 में से 22, 0, minus 2, minus 7, plus 2 तो देखे, 5, 2, 7, 2, 9, 7, 2, 9, यह 0 आना ही चाहिए यहाँ आएगा इन्दों रोगा गुणा x minus x bar into y minus y bar 6, 35, minus 30 4, 2, 8, minus 7, 2, 0, 0, 3, 6, minus 7, 7, 35, 2, 0, 0 आप देखे, इनका वर्ग 6 का वर्ग यहाँ पर आप इस तरह से लेकेंगे x minus x bar का होल स्पैर यहाँ आएगा आपका y minus y bar का होल 6 का वर्ग 36, 4 का वर्ग 16, 2 का वर्ग 4, 3 का वर्ग 9, 5 का वर्ग 25, 0 देखे, संख्या आपकी minus हो या plus जब आप उसका वर्ग करते हो तो वो हमेशा plus आएगा देखे, 5 का वर्ग 25, 2 का वर्ग 4, 0, 2 का वर्ग 4, 7 का वर्ग 49, और यह 4 यह टूटल कर लेगे यह है आपका minus 79 सिग्मा एक्स माइनस एक्स बार का होल इसके है यह है आपका 90 यह है आपका 86 सबका टोटल हमने कर लिया अब आपारा जो सूत्रे यह लगाई है r is equal to sigma x minus x bar y minus y bar under root sigma x minus x bar का whole square sigma y minus y bar का तो यह है आपका 79 यह है आपका 90 यह है आपका 86 सिग्मा एक्स मैनस एक्स बार नब्बे वाई मैनस वाई बार च्छासी नब्बे गुणे च्छासी ये आपका होगा 7740 अब क्या करेंगे 7740 का हम निकालेंगे वर्गमून तो वो आएगा आपका 87.98 इससे इसमें भाग देंगे तो हमको मिलेगा 0.90 बरबर ये माईनस था माईनस था इसलिए हमारा जो आंसर हो माईनस लाएगा सबसे पहलें सवाल देखके हमको आइडिया ना चीकि इसमें कौल सा सूतर हो योगी लगेगा तो सारी वर्लिस मोर दें 25 है फिर हमने x बार वाई बार निकाला x बार वाई बार आपका पूरा अंका रहा है दसमलों में नहीं आ रहा है तो ये सूतर हमारे लिए सबसे सुईदा जनक रहेगा तो देखे x बार है 30, y बार है 22 सब में से 30 गटाई है 24 में से 30 माइनस 6 26 में से 30 माइनस 4 32 में से 32 33 में से 33, 33 33 में से 35, इसी तरह इन सब में से 25, 22 गटाएंगे सोरी, 27 में से 25, 24 में से 22 गटाएं 2, 22 में से 22 गटाएं 0, 20 में से 22 गटाएं माइनस 2, 15 में से 22 गटाएं माइनस 2, 24 में से 22 गटाएं 2, अब यहां त्या करेंगे इन दो लोगा गुणा x-x-y-y-y-y 6-35, minus और प्लस का गुणा किया minus 4 दुनी 8, 2 गुणे 0, 0 3 दुनी 6, plus और minus का गुणा minus, 5, 7, 35 plus और minus का minus अब इनका वर्ग करके या लिखे, 6 का वर्ग 36 4 का वर्ग 16, 2 का वर्ग 4 3 का वर्ग 9, 5 का वर्ग 25 यह 0 इनका वर्ग या लिखेंगे, 5 का वर्ग 25 2 का वर्ग 4, 0, 2 का वर्ग 4 7 का वर्ग 49, 2 का वर्ग 4 सब का टोटल हमने लिख दिया यह हमारा सूत्र है तो सिग्दमा x-xy into y-y कितना है? minus 17 इसकी वेल्यू कितनी है? 90 इसकी वेल्यू कितनी है? 86 90 गुणे 86 करेंगे तो आएगा 77,740 तो अब 7740 का वं निकालेंगे वर्ग मुलू होगा 87.98 इससे इसमें भाग देंगे तो आपको मिलेगा minus 0.90 तो दोस्तों यहाँ मैं पहला जो भाग है इस चेप्टर का उसको पूरा कर रहा हूँ और इसके मैं सारे जो पार्ट से वो आपको बताऊँगा सारे मेथड आपको मिलने वाली है तो चैनल को लाइक और सेर कीजीगा Thank you very much friends